हेलो एवरीवन, जय श्री कृष्णा। आज एक कहानी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, ज़रूर सुने। एक छोटा बच्चा था, वो मंदिर गया। उसने देखा मंदिर में सब स्तुति गान, श्लोक, मंत्र बोल रहे हैं तो वो बच्चा बहुत उदास हो गया। उसे लगा कि यहाँ तो सब लोग इतना कठिन कठिन मंत्र, स्तुति गान कर रहे हैं तो मुझे तो ये सब कुछ आता ही नहीं है तो मैं भगवान से प्रार्थना कैसे करूँ? फिर उसको उसके पापा की एक बात याद आई कि जब उसके पापा उसे घर पे पढ़ाते थे तो उसके पापा कहते थे, बेटा, सारे शब्द, सारा जो भी कुछ अक्षर ज्ञान है वो सिर्फ क, ख, ग से बना है। तो उसने क्या सोचा कि मुझे ये मंत्र वगैरह तो आते नहीं हैं, तो उसने दस बार भगवान के आगे क, ख, ग बोलना स्टार्ट कर दिया। इससे पुजारी जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। पुजारी जी ने बोला, बेटा ये आप क्या कर रहे हो? बोले, मैं भगवान से प्रार्थना कर रहा हूँ। बोले, बेटा ऐसे थोड़ी भगवान से प्रार्थना की जाती है। लेकिन उसके बाद उस बच्चे ने ये बात बोली कि मेरे पापा कहते हैं कि क, ख, ग से ही सारा अक्षर ज्ञान बना है, तो मैंने भगवान के आगे दस बार क, ख, ग बोल दिया है, अब भगवान इसे अपने आप मंत्र में, श्लोक में, स्तुति गान में कन्वर्ट कर लेंगे। तो आप उस बच्चे की भावना देखिए। ऐसे ही लाखों करोड़ों भाषाएं हैं जिनमें भगवान की स्तुति, भगवान का श्लोक बोले जाते हैं, भगवान की प्रार्थना होती है, लेकिन भगवान सबकी सुनते हैं। तो भगवान जो है वो भावना के भूखे हैं।